दर्जी बनेगा, सिलाई बुनाई करेगा, अरे ये सब काम छोड़ कोई ढंग का काम कर ले। ये सब ताने आपने सुने होंगे एक जमाने में, लेकिन आज का जमाना है बढ़ती हुई उभरती हुई creator economy का, जहां पे किसी भी niche को लेकर कोई भेदभाव नहीं होता। और सिलाई बुनाई यानी कि स्यूइंग और स्टिचिंग भी इस creator economy का एक अटूट हिस्सा है। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे कि आप इस कला से अपने करियर को कैसे ग्रोथ दे सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं सौरभ दादा से कि classplus आपकी कैसे मदद कर सकता है।
मेंटर दादा जरा इन्हें भी बताना, टाइम आ गया है अपनी टीम में चेंजेस लाइए। Classplus अपने टीम में लाओ और खुद की ऐप पे पढ़ाओ। पहुंचाओ अपना स्टडी मटेरियल लाखों स्टूडेंट्स तक और आपका कोचिंग ग्रो करो डिजिटली। Classplus.
आज का niche है वो जो प्राचीन काल से हमारे देश में है। आज का niche है वो जो प्राचीन काल से हमारे देश में है, जिसका सबूत हमारे पहनावे और हमारे वेश में है। चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इस चैनल के साथ, बेस्ट स्टिचिंग ट्यूटोरियल्स। अब हम इनकी वीडियोस पर नजर मारते हैं। अब देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपने जब अपने content creation के फर्स्ट स्टेप के बारे में सोचा होगा तो आपके दिमाग में कुछ ऐसे सवाल आए होंगे कि भाई हम कैसे करेंगे, इसके लिए तो बहुत बढ़िया कैमरा लगेगा, बहुत अच्छी लाइटिंग लगेगी, प्रोफेशनल लेवल के वीडियोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर लगेंगे। बट ऐसा नहीं होता। आप इनके चैनल को देखो, इन्होंने कैसे अपने ज्ञान के साथ अपने कंटेंट को बनाया। शायद ये बहुत बढ़िया वो डब्बू रत्नानी जिसका नाम सुना है आपने, उस लेवल की वीडियोग्राफी नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी इनका कंटेंट बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि ये अपना ज्ञान बांटते हैं। आपको भी सिमिलर सी चीज करनी है। ये देखो, इनके कंटेंट पर नजर मारते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हो लेटेस्ट कुर्ती डिजाइन। ये करीब आठ मिनट की वीडियो है कुर्ती पर जैकेट की ऐसी डिजाइन जिसे हर कोई बनाना चाहेगा। तो एक तरह से इन्होंने टॉपिक जो है, टाइटल दिया है काफी अच्छा। ये देखिए, यहाँ पे यहाँ से आपको पता लग रहा है कि party wear top design is the idea around the video. आप इसको देख सकते हैं अगर आपको जरूरत है तो। ठीक है, आप ये देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने ओरिगामी पेटल स्लीव्स के बारे में बताया। तो आप इनकी वीडियोस देख सकते हो, उन्होंने काफी सारी वीडियोस डाली है। इनके सब्सक्राइबर्स अगर देखा जाए तो साढ़े पांच लाख सब्सक्राइबर्स है। वीडियो काउंट अगर देखोगे तो सिर्फ दो सौ से भी कम वीडियोस इन्होंने अभी तक पोस्ट करी हैं। तो इनकी कोई वीडियो चलाकर देख ही लेते हैं। कौन सी वीडियो देखें, चलिए ये वाली देखते हैं।
ठीक है, अब आप देख सकते हो कि कैसे इन्होंने कैमरा को ऊपर लगा रखा है। अब जब ये कंटेंट बनाते होंगे तो कैसे बनाते होंगे? सबसे पहले ये टेबल लगाते होंगे, जिस तरह से इन्होंने टेबल पे ये कंटेंट बना रही है। टेबल पे इन्होंने अपना सामान रखा हुआ है, जैसे ये कपड़ा रखा हुआ है, इंच टेप रखा हुआ है, है ना, और मार्कर वगैरह ये सब। तो अब आप देखो कि इन्होंने क्या किया है, समझने की बात है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने टेबल रखा, टेबल के ऊपर इन्होंने वो सामान रखा जो कि इनको वीडियो बनाने के लिए चाहिए, जैसे कि कपड़ा या फिर स्केल या फिर सीजर या फिर मार्कर जिससे वो मार्किंग कर रही है, और ऊपर उन्होंने कैमरा लगा दिया। ऊपर कैसे इसको बोलते हैं, टेबल माउंटेड कैमरा स्टैंड बोल सकते हैं, ट्राइपॉड बोल सकते हैं, लेकिन टेबल माउंटेड। मैं आपको दिखाता हूँ, अमेजोन पे इजीली अवेलेबल है ये। ये देखो, इसको ये कुछ इस तरीके का होता है, ठीक है। ये आपके टेबल पे ऐसे लग जाता है, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ से, ये देखो, ये आपके टेबल पर ऐसे लग जाता है और ऐसे कैमरा अटक जाता है। अब दोबारा से चलते हैं इनकी वीडियो पे, तो देख रहे हो कैसे ये साथ साथ समझाए जा रही हैं, वैल्यू डिलीवर कर रही हैं, अपने ज्ञान को बांट रही हैं, और उसी हिसाब से इनका चैनल ग्रो किया है और आज करीब साढ़े पाँच लाख सब्सक्राइबर्स इनके पास हैं। अब इनमें और आप में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। आपको भी ज़रूरत है अपनी नॉलेज को बांटने की। कैसे? ऐसे ही कंटेंट बनाकर आप भी YouTube पर कंटेंट बनाएं, अपने खुद के ऐप पर बनाएं और लोगों को वैल्यू डिलीवर करें। अगर आपके कंटेंट में वैल्यू होगी तो आपकी ग्रोथ निश्चित है। और जैसा मैंने पहले कहा था, पैसे कमाना भी निश्चित है। आईटीआर भरने की तैयारी कर लो, और अगर ऑलरेडी भरते हो तो ज़्यादा इनकम के साथ भरने की तैयारी कर लो। अब यही कंटेंट ये facebook पर भी सिमिलर तरीके से पोस्ट करती हैं। ये देखो, ये हमने वहां पे भी देखा था थंबनेल, ये हमें यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। क्योंकि अच्छा देखो, ये इन्होंने YouTube के ही लिंक्स शेयर किए हैं। आप ये भी कर सकते हो कि आप चूज कर सकते हो कि आप कुछ वीडियोस YouTube पर डालो, facebook पर डालो, या फिर इनकी तरह भी कर सकते हो कि YouTube पर वीडियो पोस्ट करो और उसको प्रमोट करो facebook के थ्रू। तो बस आपको भी ऐसे ही वैल्यू एडिंग कंटेंट बनाना शुरू कर देना है। कमी है किस चीज की? बस कॉन्फिडेंस रखो, पहला स्टेप लो जैसे इन्होंने लिया है, और आपकी ग्रोथ निश्चित है। टाइम लगेगा इसमें, क्योंकि ये एकदम से तो फटाक से हो नहीं जाएगा। आप धीरे धीरे ग्रो करोगे। कैसे? जैसे हमारे Raja Rani Coaching वालों ने भी किया है। अब हम चलते हैं Raja Rani Coaching के पास। ये देखिए, अब देखिए, हर वो सक्सेसफुल शुरुआत या फिर जो भी सक्सेसफुली अपने काम की शुरुआत करता है ना, वही और सिर्फ वही आगे जाके एक बड़ी मिसाल बनता है। तो इन्होंने भी अपने काम की शुरुआत करी और आज ये कहां पहुंच गए हैं, ये देखिए करीब चार लाख फॉलोअर्स हैं इनके instagram पर। सिमिलरली इनके चैनल youtube पर भी है और facebook पर भी है। लेकिन अगर हम इनके चैनल को देखें तो आप देख सकते हो कि उन्होंने सिर्फ स्टिचिंग, स्यूइंग को सिखा के अब इनका नाम बहुत बड़ा है सूरत के अंदर। सूरत शहर जो गुजरात में है, वहाँ पे इनके पता नहीं अपार बिजनेस है, चार पांच बिजनेस है। लेकिन इनकी शुरुआत कहाँ से हुई? स्यूइंग एंड स्टिचिंग से। और उन्होंने कंटेंट शुरू से बनाना नहीं सीखा, इन्होंने पहले अपने कंटेंट को खुद सीखा, यानी स्यूइंग स्टिचिंग खुद सीखी। वहाँ पे काफ़ी दिनों तक इस पे काम किया, कुछ साल अपने सूरत में रह के इन्होंने अपने बिजनेस पे काम किया और उसके बाद इन्होंने सोचा कि अपने नॉलेज को इनको बांटना चाहिए। और अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपके पास इसी नॉलेज है तो आप भी बांटना शुरू कर दो। तो चलिए अब हम इनके पेज पर चलते हैं। ये देखिए, इन्होंने अपने course के बारे में डाल रखा है, ब्लाउज मास्टर क्लास। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने रील डाल रखी है जो इन्होंने एग्जाम्पल देके बता रही है कि कैसे इन्होंने स्विंग करी। ये इनका खुद का पर्सनल पोस्ट है। ये देखो यहाँ पे इन्होंने खुद करके दिखा रखा है सब कुछ। तो ये है, यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं इनकी हाईलाइट्स में ये जो लाइव लेती हैं, रिकॉर्डेड इनकी वीडियोस, स्टूडेंट्स के रिव्यू, ये जो सर्टिफिकेट्स देती हैं अपने कोर्सेज के बाद, वो सर्टिफिकेट्स, ऑनलाइन क्लास लेती हैं, ऑनलाइन वर्कशॉप्स लेती हैं। और भी देखो Mumbai workshop, student review, Ahmedabad, Delhi, offline classes. तो आप देख रहे हो कि उनके पास है तो काफ़ी कुछ करने को, लेकिन उन्होंने शुरुआत तो एक ही जगह से करी थी। तो आपको भी ऐसे करना है, एक एक स्टेप लेकर ही ना आप एक बड़ी बिल्डिंग खड़ी कर पाओगे, एक एक ईंट लगाकर ही बड़ी इमारत खड़ी खड़ी होगी। अब Raja Rani Coaching के कंटेंट की अगर बात की जाए तो उन्होंने सबसे पहले instagram से शुरुआत करी। आप देख सकते हो उनके करीब चार लाख फॉलोअर्स है और उनके बाद उसके अलावा वो अपने facebook पर और अपने youtube पर भी कंटेंट डालते हैं। चलिए इनके दूसरे पेजेस हम देखते हैं। ये इनका youtube है, इसमें आप देख सकते हो सत्ताईस हजार सब्सक्राइबर्स हैं और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ नौ वीडियोस के साथ। यार ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो होता क्या है, जब इन्होंने instagram पे अपनी ऑडियंस बिल्ड कर ली ना, इन्होंने वहां की ऑडियंस को बोला होगा कि यार कि आप हमारी फुल डिटेल वीडियोस हमारे youtube चैनल पर देख सकते हो, क्योंकि instagram फुल वीडियोस के लिए नहीं है। अब आप देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि इस तरह की फील्ड अगर आप अपना करियर स्यूइंग में, स्टिचिंग में, ऐसे इस तरह के फैशन में अगर बनाना चाहते हो तो instagram आपके लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। वहां पे आप इस तरह की reels बना के जहां पे आप अपने वर्क को दिखा रहे हो, इजीली दिखा सकते हो reels के थ्रू। तो reels एक एप्ट कंटेंट फॉर्म है इस तरह के कंटेंट के लिए। जैसे कि हम इनका देखते हैं, दोबारा से चलते हैं instagram पर। ये देखो इनकी reels अगर आप देखो तो इसके इसको देखते हैं।
देखा क्या किया इन्होंने, क्या किया इन्होंने, इन्होंने फैब्रिक वगैरह दिखाया और उसके बाद इन्होंने जो वीडियो है उसको बस उसके ऊपर बस एक गाना चला दिया, उस तरह की पूरी की पूरी एक रील बन गई। दूसरा कंटेंट देखते हैं, ये देखते हैं, तो इन्होंने फैब्रिक दिखाया, ठीक है, आपको भी यही करना है। क्या करना है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने वीडियो बनाई, वीडियो बनाई किसकी, फैब्रिक की, और उसके बाद उस फैब्रिक को जो इन्होंने स्यू किया है, स्टिच किया है, उसको बना के दिखा दिया। अब किसी को भी समझ में आता है ये किसी, आ, किसी ऐसे का ही वीडियो है जो स्यूइंग या स्टिचिंग करता है, और वो आपके पेज पर आएगा और आपका काम जरूर देख लेगा। एक और बात, ये, ये देखो, ये इन्होंने अपनी वर्कशॉप के बारे में डाला है। ये एक और रील है, ये वाली रील भी देखने लायक है। ये अपनी वर्कशॉप के बारे में इन्होंने रील बना दी है। ऑसम। तो क्या किया इन्होंने, ऑफलाइन वर्कशॉप ली, उसकी वीडियो ली, उसकी वीडियो के ऊपर गाना लगाया और instagram के लिए कंटेंट तैयार। और उसके बाद अपनी ऑडियंस को आप दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर भी भेज सकते हो। ये देखो, इन्होंने वर्कशॉप ली, उसके बारे में बता दिया। अब देखो, सबसे पहले बात, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप सोच रहे होगे कि भाई मुझे सब कुछ थोड़ी पता है कि मैं सीधा course पढ़ाने लग जाऊं, तो मैं फिर से बता रहा हूं आपको, मैं काफी बार पहले भी बता चुका हूं कि आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का पूरा का पूरा ज्ञान होना जरूरी नहीं है। दुनिया में जितने भी तरीके से स्यूइंग होती है, स्टिचिंग होती है, वो सब कुछ जानने की जरूरत नहीं है। अगर आपको एक तरीके की स्यूइंग भी आती है, एक तरीके की स्टिचिंग भी आती है, उस सब्जेक्ट, पूरे जनरल सब्जेक्ट के अंदर एक स्पेसिफिक टॉपिक में अगर आपको महारत हासिल है तो उस पर भी आप कंटेंट बना सकते हो। अब जैसे ये इन्होंने यहाँ पे course देखो, ब्लाउज मास्टर क्लास, तो ये सिर्फ ब्लाउज के बारे में है। ये देखो, इन्होंने और भी वर्कशॉप्स यहाँ पे इन्होंने डाली हुई है। ये देखो, kids wear, kids wear class, ये किड्स वियर के बारे में है। अब ये सब हम youtube पर भी देखते हैं। ये देखो, आप देख सकते हो उन्होंने यहाँ पे high neck collar cutting and stitching सिखाई है, lady shirt collar cutting and stitching for kurti shirt suit सब सिखाया है। यहाँ पे काफ्तान कुर्ती स्टिचिंग सिखाई है, काफ्तान कटिंग सिखाई है। तो यहाँ पे baby lehenga cutting and stitching, मतलब समझ रहे हो आप कि एक वीडियो में तो सब कुछ आपको बात करनी नहीं है, दुनिया भर का ज्ञान देना नहीं है, आपको एक स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में ही बताना है, आपको उतना ही आना चाहिए। हर तरीके की ऑडियंस है दुनिया में, आपका कंटेंट, आपको जिस भी चीज के बारे में नॉलेज है, चाहे वो एक स्पेसिफिक बात भी हो, आप उस पर कंटेंट बनाइए और डिलीवर कीजिए। तो दोस्तों, हमने आज की वीडियो में दो लेवल पर दो डिफरेंट कंटेंट creators की बात करी और हमने देखा कि कैसे वो टेलरिंग करते हैं और टेलरिंग करते ही नहीं है बल्कि उससे रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं और ग्रो भी करते हैं। तो हमने इस वीडियो में चार बातें सीखी। पहली कि ये दर्जीगिरी में कोई शर्म नहीं है। दूसरी कि ये दर्जीगिरी करके आप ग्रो कर सकते हो फाइनेंशियली भी और फेमस भी हो सकते हो, जैसे हमारे ये कंटेंट creators हैं। तीसरी बात कि आपको कंटेंट बनाने के लिए ना दुनिया भर के सेटअप, दुनिया भर के बढ़िया लेवल के सेटअप की जरूरत नहीं है। आपके पास जो कुछ भी अवेलेबल है मिनिमम सेटअप के साथ आप बढ़िया कंटेंट बना सकते हो। चौथी बात कि आपको बस शुरुआत पे ध्यान देनी है, शुरुआत करनी है और ग्रोथ आपका इंतजार कर रही है। तो देर किस बात की है, अपनी टेलरिंग, स्यूइंग, स्टिचिंग के ज्ञान को बांटने के लिए तैयार हो जाओ, कंटेंट बनाने के लिए तैयार हो जाओ, अपने खुद के ऐप पर, youtube पर, इंस्टा पर, facebook पर, जहां पर भी मिल सके, जहां पर भी बांट सको बांट दो। बस हमारी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ कि कब शुरू करने वाले हो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलना, क्योंकि आपको वीडियो का अपडेट मिलते रहना चाहिए। बस मैं आपसे विदा लेता हूं, मिलूंगा अगली वीडियो में, और बाकी सब तो फर्स्ट क्लास है ही।